हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं Omveer Singh आप सभी का स्वागत करता हूं। देखिए, इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं अपनी December महीने की पे स्लिप। मैं ये आपको क्यों दिखाना चाहता हूं, तो इसका मेन टारगेट है कि आप मोटिवेट रहें, आप भी देखें कि कितनी सैलरी मिलती है, क्या मिलता है, क्या नहीं मिलता है, जिससे कि आप भी जुनून में रहें, जोश में रहें। और इस बार जो आपका 23 फरवरी से group D का एग्जाम स्टार्ट है, वहाँ आप पूरी जान लगा दें। तो मेरा मेन उद्देश्य यही है कि मैं आपको मोटिवेट करता रहूं, जिससे कि आप अपने रास्ते से नहीं भटकें और जो आपने लक्ष्य चुना है रेलवे में जाने का, railway group D में जाने का, उस लक्ष्य को आप अपना पूरा करें। जब तक आप उस लक्ष्य को पूरा नहीं करते हो, मैं ऐसे ही मोटिवेट वीडियो आपको लाता रहूँगा। तो देखिए, ये December महीने की पे स्लिप है मेरी और मैं आपको इसमें पूरी डिटेल से आपको बताने वाला हूँ कि मेरी सैलरी कितनी बनी है और कितनी नहीं बनी है। तो देखिए, ये मेरी ही सैलरी स्लिप है। आपको देखिए, ये मेरी ही पे स्लिप है और आपको यहाँ मेरा नाम भी दिखाई दे रहा होगा, Omveer Singh. तो देखिए, इसमें सारा कुछ लिखा रहता है, कब ज्वाइनिंग हुए, कब क्या हुए, मेरी 2019 की ज्वाइनिंग है और आपका पूरा डिटेल इसमें रहता है। तो मैं आपको केवल इसमें यह बताऊंगा कि मेरे से सैलरी जो मिलती है वो कितनी मिलती है। तो देखिए, मैं बात कर लेता हूँ, जो मेरी ग्रॉस पे सैलरी है इस महीने की, वो बनी है पैंतीस हज़ार पाँच सौ छः रुपये। कितनी बनी है? पैंतीस हज़ार पाँच सौ छः रुपये बनी है। लेकिन कुछ कटौतियाँ भी होती हैं, वो कट करके हमारी सैलरी जो बनती है, वो जो मेरा शुद्ध वेतन जो बना है, यानी कि नेट पे जो बना है, वो बना है बत्तीस हज़ार सात सौ दो। कितना बना है? बत्तीस हज़ार सात सौ दो। ये railway group D की सैलरी है। तो और क्या-क्या मिला है मुझको, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। देखिए, जो मेरा बेसिक पे है, बेसिक पे आपको दिखाई दे रहा होगा उन्नीस हज़ार सौ है। कितना है बेसिक पे? बेसिक पे जो है मेरा उन्नीस हज़ार सौ है। और जो एरियर बेसिक पे है वो है मेरा अट्ठारह सौ अड़तालीस और डियरनेस अलाउंस डीए जो है ये है आपका उनसठ सौ इक्कीस रुपये। ये उनसठ सौ इक्कीस है, ये हर छः महीने बाद बढ़ता रहता है आपका, सरकार के ऊपर है कितना परसेंट बढ़े, लेकिन ये आपका हर महीने बढ़ता रहता है। इसके बाद में एरियर डियरनेस अलाउंस जो डीए है सौ तिहत्तर, ये एरियर डीए लगा हुआ है मेरा। और हाउस रेंट अलाउंस यानी कि आपको रहने के लिए जो बनता है वो बनता है आपका अट्ठारह सौ रुपये। तो रहने के लिए आपको अट्ठारह सौ रुपये मिलते हैं। और ट्रांसपोर्ट अलाउंस यानी कि आपको आने जाने के लिए साइकिल की सुविधा दी जाती है, जिसमें साइकिल के लिए आपको जो रुपये मिलते हैं ग्यारह सौ उनासी रुपये आपको साइकिल के मिलते हैं। और देखिए, मैं गेट पर हूँ, गेट पर पोस्टेड हूँ, तो मुझे गेट कीपर अलाउंस जो आपको दिखाई दे रहा होगा ये एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा मुझको गेट कीपर अलाउंस मिलते हैं। और देखिए, नाइट ड्यूटी अलाउंस जो मिलती हैं, मेरी पिछले महीने में कम नाइट थी और मैंने कम नाइट की थी, तो इसीलिए मुझे केवल एक हज़ार रुपये मिले हैं, नहीं तो यहाँ भी ये और सैलरी मेरी बढ़ सकती थी, ये दो हज़ार से ऊपर चली जाती है नाइट। और नाइट ड्यूटी अलाउंस तो ये हो गया आपका, यहाँ से ही आपकी सैलरी थोड़ी और ज़्यादा बढ़ जाती है अगर आप अच्छी नाइट करते हैं तो।
और नेशनल हॉलीडे अलाउंस भी ये आपको तीन सौ चौरासी रुपये आपको नेशनल हॉलीडे अलाउंस मिलता है, यानी कि कोई भी फेस्टिवल आपका उस महीने में पड़ता है तो उसके पर हॉलीडे के हिसाब से आपको तीन सौ चौरासी रुपये मिल जाते हैं। और रिस्क एंड हार्डशिप जो अलाउंस होता है ये आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन ये सत्ताईस सौ है। कितना है? सत्ताईस सौ रुपये ये आपको मिलता है, हार्ड एंड रिस्क अलाउंस मिलता है। तो इससे भी railway group D वालों की जो सैलरी है और जो अलग डिपार्टमेंट में जॉब करते हैं उनसे काफ़ी आगे लेकर जाती है। अब मैं आपको बता दूं जो सैलरी कटी है मेरी, तो देखिए जो कटती है साठ रुपये तो ये आपके इंश्योरेंस के कटते हैं। देखिए ये सत्ताईस सौ चौवालीस रुपये जो कटे हैं हमारे, जो आपको रिटायरमेंट के बाद जो पेंशन मिलती है ना, जो फंड मिलता है आपको, तो उसमें आपके खाते में ये जमा होते रहते हैं हर महीने। इसमें कुछ सरकार भी देती है और कुछ आपका भी इंक्लूमेंट, इसमें कुछ सरकार भी देती है और कुछ आपका भी कटता है। तो ये सारे मिला करके लगभग मेरे देखिए सत्ताईस सौ चौवालीस रुपये मेरे कटे और लगभग पैंतीस सौ के आसपास सरकार इसमें मिला देती है। तो लगभग ये छः हज़ार रुपये करीब मेरे हर महीने अकाउंट में जमा हो जाते हैं। तो ये मेरे लिए जो मैं रिटायरमेंट हूँ जब मुझको मिलेंगे। तो देखिए ये बहुत सारा पैसा railway group D वालों को मिलता है, तमाम तरह के अनाउंस मिलते हैं, तो यहाँ से आपकी सैलरी काफ़ी ज़्यादा बन जाती है। तो आपको मोटिवेट करना इस वीडियो का मेरा ये लक्ष्य था कि आप मोटिवेट रहें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मैं इस वीडियो में आपको बस मोटिवेट करना चाहता था और मैंने आपको बता दिया है कि मेरी इस महीने की सैलरी स्लिप कितनी है। तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और जो मेरे चैनल पर नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, thank you, धन्यवाद।